नमस्कार दोस्तों मेरा नाम काना है और जिस विशे पर मैंने आज अपनी ये कविता लिखी ये बहुत गंभीर और बहुत संगीन विशे है ये उस बाप के धर्द की कहानी है जिसकी बेटी का बलातकार हो जाता है और मैं चाता हूँ आप भी उसी जोश और उसी दर्द में सुनें जिस जोश और दर्द में मैंने कविता लिखी है कि एक बाप नहीं चाहता उसके घर में एक बेटी आए, जो सिर्फ वो दे सकती है, ऐसी खुश्यों की पेटी आए, वो नहीं चाहता उसके घर में भी एक परी हो, जो ननी सी मुसकान लिये उसके सामने खड़ी हो, वज़ा ये नहीं है वो उसे पढ़ाएगा कैसे, वज़ा चौर है, वज़ा ये है कि कहीं उसकी ज़त तार तार ना हो जाए, उसे डर है, कहीं उसकी बेटी का बलातकार ना हो जाए, उसे डर है, कहीं उसकी बेटी का बलातकार ना हो जाए, अरे कोई नहीं समझता इस पीड़ा इस दर्द को, उसके शरीर के निशान, उसके बहते व तुम्हे, और कुछ नहीं तुम हिंु Griff मुस्लिम का मसला उचाल देते हैं, तुम हिंदू मार को दो दोचार हम मुसल्मान मार देते हैं, क्यों क्योंकि बेटी के मामले में तो गलती बेटी की ही रही होगी, लड़के नहीं, लड़की नहीं जबरदस्ती की होगी अरे शरम करो ये कहने वालो यह इजद बाजार में नहीं बिखती अरे तुम्हे लड़की के छोटे कपड़े दिख जाते हैं अपनी छोटी सोच नहीं दिखती और क्या कहते हो तुम कि लड़की अगर रात में बाहर निकलती है तो ही रेप होता है लड़की अगर छोटे कपड़े पहन के सरयाम गुंती है तो ही रेप होता है तो मेरी बात ध्यान से सुनना कि बाहर निकलने की ज़रत है जब घर में ही आट महीने की बच्ची का बलातकार हो सकता है और किसी बाहर वाले की ज़रत है आट मेने की बच्ची होती कितनी है उसकी तो डंग से आख भी नहीं खुली होगी कई ठंड ना लग जाए मेरी बेटी को उसकी तो उंगलियां भी नहीं धुली होगी उसकी तो उंगलियां भी नहीं धुली होगी उस दिन सिर्फ एक बेटी नहीं पूरी इंसानियत मर गई थी पर ना जाने ये तुम्हारी सोच किस फिराक में बेटी है शायद तुम भूल जाते हो कि एक जवान बेटी तुम्हारे घर में भी बेटी है अरे तुम्हारी इसी भूल की वेश से मेरे बेहन के शरी में सरिया डाल दिया जाता है चलती बस में से फिर उसे फैक दिया जाता है उसे रोड पर नंगा देख उसकी वीडियो बना ली जाती है फेस्बूक वट्सेप पर फिर उसकी जटो चाली जाती है पर साहब वो तन से ही तो नंगी थी मन तो उसका जिन्दा था एक चुन्नी तक नहीं उड़ाई गई उस दिन मर्द शब्द अपने आप में शर्मिन्दा था उसके कातिल भी जेल से यू ही निकल जाते हैं वहां से निकल फिर वो एक बस में चड़ जाते हैं ताकि फिर कोई बहन उनकी बस में सवार हो सके ताकि फिर कोई दामनी उनकी हवस का शिकार हो सके फिर हम नारे लगा देते हैं बेटी को कमजोर बताने के हिंदू मुसलिम भी कसर नहीं छोड़ते एक दूसरे को नीचा दिखाने में बेटी पढ़ाओ, देश बचाओ, मुसलमानों, भारत छोड़ो तुम करते रहो अपना काम एक दूसरे को बराबला कहने में क्योंकि तुम क्या जानो कितना दर्द होता एक बेटी को दर्द सहने में और मैं बिलकुल नहीं गबराऊंगा एक कहने में कि जादा वक्त नहीं है तुम्हारी बेहन बेटियों का भी खुल बेहने में अरे सब सोचकर कौन बाप चाहेगा उसके घर में भी एक बेटी हो जो छाती से लगी उसकी गोद में बेटी हो पर अब और नहीं, अब अर आदमी को टोकना होगा आतंगबाद से पहले इन जंगलियों को रोकना होगा अब नारे नहीं लगाने है इन साफ के अब आस नहीं जगानी है इस बिकीवी सरकार से अरे अब तो खुदी सबर की सीमा लांगनी होगी ऐसे जानवरों में अब खुदी गोली मारनी होगी क्योंकि अगर इन्हें ना रोका गया तो बेटी पैदा होने का सिलसिला ही खतम हो जाएगा अरे सिर्फ बेटी ही क्या इंसान बनना ही खतम हो जाएगा इंसान बनना ही अरे सिर्फ बनना ही